प्रिय छात्रों, सप्रेम नमस्ते। आपने पिछले अध्याय में मीरा के जीवन परिचय के बारे में पढ़ा था। आज हम पाठ तीन, काव्य भाग, पाठ तीन में कवि राम नरेश त्रिपाठी, कवि राम नरेश त्रिपाठी के जीवन परिचय के बारे में पढ़ेंगे। हमारा प्रश्न बनता है, प्रसिद्ध साहित्यकार श्री रामनरेश त्रिपाठी जी का साहित्यिक परिचय दीजिए। यानी कि इनके जीवन पर प्रकाश डालते हुए इनके साहित्य की जो विशेषताएँ हैं उन पर प्रकाश डालिए। श्री रामनरेश त्रिपाठी छायावाद। रामनरेश त्रिपाठी छायावाद पूर्व की खड़ी बोली के महत्वपूर्ण कवि माने जाते हैं। कौन से वाद की? छायावाद पूर्व की खड़ी बोली। कौन सी बोली? खड़ी बोली के महत्वपूर्ण कवि माने जाते हैं। इनका जन्म इनका जन्म सन अठारह सौ इक्यासी कोयरीपुरी नामक गांव। कब हुआ था इनका जन्म? सन अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में कोयरीपुरक नामक गांव में, कोयरीपुर नामक गांव, जिला जौनपुर, उत्तर प्रदेश, जिला जौनपुर उत्तर प्रदेश में हुआ। इन्होंने अपनी आरंभिक शिक्षा नौवीं कक्षा तक, इन्होंने अपनी आरंभिक विद्यालयी शिक्षा नौवीं कक्षा तक, विद्यालय शिक्षा का मतलब है विद्यालय में प्राप्त होने वाली शिक्षा, नौवीं कक्षा तक पूरी करने के बाद स्वाध्याय स्वयं अध्ययन से Hindi, अंग्रेजी, बांग्ला और उर्दू भाषाओं का ज्ञान प्राप्त किया। यानी कि स्वयं अध्ययन करके इन्होंने Hindi, अंग्रेजी, बांग्ला और उर्दू भाषाओं का ज्ञान प्राप्त किया। ये बड़े मेहनती, अध्ययनशील तथा गंभीर विचारों के व्यक्ति थे। बड़े मेहनती, अध्ययनशील तथा गंभीर विचारों के व्यक्ति थे। ये साहित्य सम्मेलन में साहित्य सम्मेलन में प्रचार मंत्री के पद पर भी थे। किस पद पर थे? प्रचार मंत्री के पद पर भी रहे। इन्होंने कविता कौमुदी का एक खंड, कविता कौमुदी का एक खंड, ग्राम गीत, कविता कौमुदी का कौन सा? कविता कौमुदी जो है ये इनकी पुस्तक है। तो इन्होंने कविता कौमुदी का एक खंड ग्राम गीत लोक साहित्य के संरक्षण की दृष्टि से Hindi की अमूल्य निधि माना है। Hindi की अमूल्य निधि माना है, माना जाता है। इनका संकलन इन्होंने गांव-गांव घूमकर किया है।
इनका संकलन इन्होंने गांव-गांव जाकर किया था। ये Hindi में बाल साहित्य के जनक कवि माने जाते हैं। बाल साहित्य के कवि कौन हैं? श्री रामनरेश त्रिपाठी। तो ये Hindi में बाल साहित्य के जनक भी माने जाते हैं। इन्होंने कई वर्षों तक, इन्होंने कई वर्षों तक बाल पत्रिका, कौन सी पत्रिका? बाल पत्रिका वानर का संपादन किया। बाल पत्रिका कौन सी है? वानर। बाल पत्रिका का नाम क्या है? बानर का संपादन किया। बानर, वानर नहीं बानर का संपादन किया, जिसमें मौलिक एवं शिक्षाप्रद कहानियां, प्रेरक प्रसंग आदि प्रकाशित होते हैं। यानी कि बानर जो पत्रिका है इसमें मौलिक बानर पत्रिका का संपादन किया, बाल पत्रिका है बानर का संपादन किया, जिसमें मौलिक एवं शिक्षाप्रद कहानियां, प्रेरक प्रसंग आदि प्रकाशित होती थी। इनके साहित्यिक जीवन का प्रारंभ अपने स्कूल के प्रधानाध्यापक की प्रेरणा से ब्रजभाषा की समस्या पूर्ति से हुआ। यानी कि समस्या, ब्रजभाषा की जो समस्या थी उसकी पूरे करने से स्कूल के प्रधानाध्यापक यानी स्कूल के मुख्याध्यापक की प्रेरणा से, की इच्छा से ब्रज भाषा की समस्या पूर्ति से हुआ। खड़ी बोली की कविता, कौन सी बोली? खड़ी बोली की कविता की ओर इनका झुकाव सरस्वती पत्रिका के कारण हुआ। सरस्वती पत्रिका प्रेमचंद की। तो खड़ी बोली की कविता की ओर इनका झुकाव सरस्वती पत्रिका के कारण हुआ। यानी कि सरस्वती पत्रिका 1903 से 1918 मुंशी प्रेमचंद के उसमें योगदान में निकली थी। तो मुंशी प्रेमचंद खड़ी बोली में कविता करते थे, तो खड़ी बोली की कविता की ओर इनका झुकाव सरस्वती पत्रिका कारण हुआ तथा ये जीवन के अंत तक साहित्य साधना में व्यस्त रहे। जीवन के अंत तक साहित्य साधना में व्यस्त रहे। जनवरी सोलह जनवरी सन उन्नीस सौ बासठ को इनका देहावसान हो गया। रामनरेश त्रिपाठी का देहावसान कब हुआ? सोलह जनवरी सन उन्नीस सौ बासठ। रचनाएं। त्रिपाठी जी एक समर्थक साहित्यकार थे। समर्थ का मतलब है सफल साहित्यकार थे। इन्होंने गद्य एवं पद्य दोनों में अपनी लेखनी चलाई। त्रिपाठी जी त्रिपाठी जी एक समर्थ साहित्यकार थे। इन्होंने गद्य एवं पद्य दोनों में अपनी लेखनी चलाई। इनकी प्रमुख रचनाएं इस प्रकार से हैं।
पहला आता है हमारा काव्य संग्रह। पहला क्या आता है? काव्य संग्रह। काव्य संग्रह में इसका आता है पथिक, फिर है मिलन, पथिक मिलन। खंड काव्य इसका है सौपन। खंड काव्य क्या है इसका? सौपन। खंड काव्य इसका सौपन। और ये मानसी जो काव्य है इसका, मानसी जो काव्य संग्रह है वह फुटकर काव्य है। अगला है नाटक। जयंत, प्रेमलोक, बफाती चाचा, बा और बापू। उपन्यास इनका वीरांगना और वीरबाला। उपन्यास कौन सा बताया? वीरांगना और वीरबाला। तो ये थी इनकी काव्य रचनाएँ या रचनाएँ। अब आते हैं हम साहित्यिक विशेषताओं पर। जिस युग में रामनरेश त्रिपाठी जी ने साहित्य रचना आरंभ की, उस युग में कवियों का मुख्य साहित्यिक विषय समाज सुधार था। कवियों का मुख्य विषय क्या था? समाज सुधार। यानी कि जिस युग में रामनरेश त्रिपाठी जी ने साहित्य रचना आरंभ की, उस युग में कवियों का मुख्य साहित्यिक विषय समाज सुधार था। त्रिपाठी जी ने अपने काव्य में समाज सुधार की भावना रखते हुए भी रोमांटिक प्रेम को अपनी कविता का मुख्य विषय बनाया। इनकी कविताओं में देश प्रेम और व्यक्तिगत प्रेम दोनों मौजूद हैं। यानी देश के प्रति प्रेम और व्यक्ति के प्रति प्रेम दोनों मौजूद हैं, लेकिन देश प्रेम को इन्होंने विशेष स्थान प्रदान किया। लेकिन देश प्रेम को इन्होंने विशेष स्थान प्रदान किया। इनका खंड काव्य सौपन, खंड काव्य कौन सा इनका? सौपन। खंड काव्य इनका सौपन इनके देश प्रेम का जीता जागता उदाहरण है। यानी कि उसमें जो सौपन खंड काव्य है उसमें देश प्रेम की कविताएँ लिखित है। देश प्रेम के साथ साथ इन्होंने अपने साहित्य में गांधीवादी विचारधारा का खुलकर चित्रण किया है। कौन सी धारा? गांधीवादी विचारधारा। यानी कि गांधी, महात्मा गांधी जो थे या बापू जो थे, वे देश के प्रति कितना प्रेम करते थे। इन्होंने अपनी कविता में देश प्रेम, जो सौपन इनका खंड काव्य है, उसमें देश प्रेम के साथ इन्होंने अपने साहित्य में गांधीवादी विचारधारा का खुलकर चित्रण किया है। साहित्य की विशेषता की दृष्टि से इनकी प्रकृति चित्रण भी अद्भुत है। यानी कि इनका प्रकृति चित्रण, जो प्रकृति के बारे में इन्होंने काव्य रचनाएँ की है, साहित्य को पढ़कर जब हम देखते हैं तो इनका प्रकृति, इनके काव्य में प्रकृति जो चित्रण हुआ है वह अनोखा है। इन्होंने प्रकृति का आलंबन, आलंबन का मतलब होता है प्रकृति का सहारा, उद्दीपन और मानवीकरण तथा शिक्षा के रूप में विस्तृत चित्रण किया है।
शिक्षा के रूप में विस्तृत चित्रण। इनका खंड काव्य पथिक, कौन सा है? पथिक, तथा अनेक रचनाएँ इस दृष्टि से उच्च कोटि की मानी जाती हैं। इनके काव्य में उपरोक्त विशेषताओं के अतिरिक्त कल्पना एवं भावुकता का भी अद्भुत समन्वय है। इन्होंने बाल साहित्य एवं लोक साहित्य के संरक्षण में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। तो ये थी इनकी साहित्यिक विशेषताएँ। अब हम चलते हैं रामनरेश त्रिपाठी, कवि रामनरेश त्रिपाठी की भाषा शैली पर। त्रिपाठी जी की भाषा, त्रिपाठी जी की भाषा आम बोलचाल की परिमार्जित खड़ी बोली है। कौन सी बोली है? खड़ी बोली। यानी कि इन्होंने आम बोलचाल की जो भाषा का प्रयोग किया है वह खड़ी बोली का किया है, जिसमें तत्सम तद्भव शब्दों की तत्सम तद्भव शब्दों की प्रधानता है। खड़ी बोली को काव्योपयोगी बनाने में इनका महत्वपूर्ण योगदान है। इनकी काव्य भाषा सरल तथा सुबोध है, यानी कि सरल तथा सुबोध, अच्छा ज्ञान प्रदान करने वाली है। इनके काव्य में अलंकारों का प्रयोग भाव सौंदर्य की वृद्धि के लिए हुआ है। अलंकारों का जो प्रयोग इन्होंने किया है वह भाव उनमें सुंदरता लाने की वृद्धि के लिए, बढ़ावा देने के लिए हुआ है, न कि किसी चमत्कार प्रदर्शन के लिए। ये काव्य के लिए छंद को आवश्यक मानने वाले साहित्यकार थे। <coughs> ये काव्य को, काव्य के लिए छंद को आवश्यक मानने वाले साहित्यकार थे। अतः इनका संपूर्ण काव्य छंदबद्ध है, छंदों में बंधा हुआ है। छंदबद्ध का मतलब है छंदों में बंधा हुआ। जैसे मैंने पीछे बताया था, मुक्तक छंद और प्रबंधक छंद दो प्रकार के होते हैं। तो इनका काव्य जो है प्रबंध छंद में बंधा हुआ है। इनके काव्य में प्रसंगानुसार सभी काव्य गुणों, काव्य के गुण वह नव रसों, नौ रसों, कौन से नौ रसों का प्रयोग हुआ है। अनेक स्थलों पर इन्होंने लोक प्रचलित मुहावरों एवं लोकोक्तियों का भी प्रयोग किया है। इन्होंने प्रबंध एवं मुक्तक दोनों शैलियों में काव्य की रचना की, यानी कि प्रबंध और मुक्तक दोनों शैलियों में काव्य की रचना की है। ये भाषा में शुद्धता एवं सादगी के पक्षधर रहे हैं। इनकी भाषा शैली का एक उदाहरण द्रष्टव्य है, देखने योग्य है। द्रष्टव्य का मतलब यहाँ पर क्या है? देखने योग्य। रत्नाकर गर्जन करता है, रत्नाकर गर्जन करता है, यहाँ पर रत्नाकर है आकाश, गर्जन करता है, मलयानील बहता है, और आकाश से जब गर्जन करता है तो आकाश से मूसलाधार वर्षा होने लगती है।
हरदम यह हौसला हृदय में प्रिया भरा रहता है। हरदम यह हौसला हृदय में प्रिय भरा रहता है। तो ये था कवि रामनरेश त्रिपाठी के जीवन परिचय के बारे में। मुझे पूरी आशा है कि आप रामनरेश त्रिपाठी, कवि रामनरेश त्रिपाठी के जीवन परिचय के बारे में अच्छी तरह से या भली प्रकार से परिचित हो गए होंगे। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।